तो आज हम ना ही माइक्रोवेव ना ही ओवन का इस्तेमाल करेंगे, इन दोनों के बिना ही बहुत ही बढ़िया cookies तैयार करेंगे। और जो मैं मेथड बता रही हूँ, इस मेथड का इस्तेमाल करके आप बहुत ही बढ़िया एकदम बाजार के जैसी बटर कुकीज़ घर में बना पाएंगे। रेसिपी शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल बटन को भी दबा दीजिए, जिससे मैं जो नई नई रेसिपी लाऊंगी उनका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचेगा। तो चलिए फटाफट से हम बहुत ही बढ़िया और मज़ेदार बटर कुकीज़ को बनाना शुरू करते हैं। बटर कुकीज़ बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सारी तैयारियाँ करके रखी हैं, सारा सामान रखा हुआ है। तो अब लेंगे हम एक बाउल और बाउल में डालेंगे एक कप सॉल्टेड बटर। आप कोई भी बटर यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। बटर लेते समय आप एक चीज़ का ध्यान रखें कि बटर को आप पहले से ही फ्रिज में से निकाल के रखें, जिससे कि वो हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पर आप टाइट बटर ना लें, अगर आपका बटर टाइट होगा तो आपको उसको मिक्स करने में टाइम ज़्यादा लगेगा। और बटर में डालेंगे हम आधा कप पिसी हुई चीनी, एक चम्मच vanilla essence और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिलाना है और मिलाते हुए लगभग हमें दो से तीन मिनट तक अच्छे से फेंटना है। तो आप यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक विस्कर या फिर बीटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबको हम तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि ये जो मिक्सचर है हल्का सा फ्लफी ना हो जाए, फूल ना जाए। तो बटर और शुगर को मिक्स करते करते यहाँ पर दो मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं ये जो मिक्सचर है फ्लफी हो गया है और एकदम क्रीम की तरह हो गया है, ये देखिए। तो अब हम इसमें डालेंगे मैदा। तो ये रही यहाँ पर डेढ़ कप मैदा और मैदा को भी हम अच्छे से मिलाते हुए मिक्स करेंगे। मैदा डालने के बाद इसको हमें लगभग दो मिनट तक इसी तरीके से अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहे तो यहाँ पर इसको इस तरीके से हाथों की मदद से भी अच्छे से मिक्स कर। यहाँ पर जो हमने मैदा डाली है अच्छे से मिक्स हो गई है और एक जो मिक्सचर है एकदम स्मूथ और क्रीमी हो गया है, ये बिल्कुल भी हाथ में चिपक नहीं रहा है। तो अब हम डिज़ाइन तैयार कर लेते हैं। तो cookies की डिज़ाइन बनाने के लिए मिक्सचर में से लेंगे हम थोड़ा सा पोर्शन। तो ये जो पोर्शन है इतना है जितनी बड़ी हम पूड़ी बनाते हैं, मैंने यहाँ पर उसी साइज़ का ये पोर्शन लिया है। तो इसको हमें गोल आकार देना है।
इस तरीके से, और इसको रखेंगे हम idli स्टैंड में। तो इसी तरीके से हम बनाते जाएँगे और idli स्टैंड में cookies को रखते जाएँगे। तो हम यहाँ पर आज ये जो cookies है idli स्टैंड का इस्तेमाल करके बना रहे हैं। और idli स्टैंड नॉर्मली हर किसी के घर में मिल जाता है, इडली तो हर कोई घर में बनाता ही है। और idli स्टैंड की सबसे ख़ास बात यह है कि इसमें एक बार में बहुत सारी cookies बन के तैयार हो जाती है। ये दो स्टैंड में मैंने रख ली, एक स्टैंड और लेते हैं हम और इसमें भी अपनी डिज़ाइन तैयार करके रख लेते हैं। और अब हम तैयार की हुई cookies के ऊपर थोड़े थोड़े से choco chips लगा देते हैं। आप चाहे तो choco chips की जगह कोई भी ड्राई फ्रूट्स भी यहाँ पर लगा सकते हैं। तो ये cookies यहाँ पर स्टैंड में रख ली हैं, अब हम इनको बेक कर लेते हैं। idli स्टैंड को मैंने पहले से ही गर्म कर लिया है। तो cookies को अब हम बेक कर लेते हैं। बेक करने के लिए idli स्टैंड को मैंने पहले से ही गर्म कर लिया है। इसके अंदर रख देंगे हम तैयार किए हुए ये स्टैंड को। और अब हमें इन cookies को लो फ्लेम पे लगभग 20 से 25 मिनट तक बेक करना है। 25 मिनट हो गए हैं तो चलिए हम cookies चेक कर लेते हैं। cookies हमारी अच्छे से फूल गई हैं। हमने छोटी-छोटी साइज़ की रखी थी, ये साइज़ में डबल हो गई हैं और ये बेक भी हो चुकी हैं। तो फ्लेम को हम बंद करेंगे और cookies को कर लेंगे रूम टेम्परेचर पे पूरी तरीके से ठंडा।
ठंडी होने के बाद।
ये देखिए दोस्तों, कितनी बढ़िया यहाँ पर butter cookies बनके तैयार हो गई है और नीचे भी देखिए कितने अच्छे से ये सिक गई है। बहुत ही बढ़िया इसका कलर आ गया है। तो चलिए एक cookies को हम तोड़ के देख लेते हैं। ये देखिए कितनी ज़्यादा ये सॉफ्ट बनी है और बहुत ही बढ़िया यहाँ पर butter cookies हो गई है खाने के लिए तैयार। ये यहाँ पर हमारी हो गई है बहुत ही बढ़िया एकदम क्रंची और बाजार के जैसी butter cookies खाने के लिए तैयार। इन cookies को आप एक एयरटाइट कंटेनर में भर के रखिए, बाहर ऐसे खुली ना छोड़ें, नहीं तो ये सॉफ्ट हो जाएंगी और खाने में अच्छी नहीं लगेंगी। रेसिपी अच्छी लगे तो एक कमेंट करके बताइए और इसी तरीके से अपना सपोर्ट बना के रखिए। मिलेंगे अगली नई रेसिपी में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। नमस्ते।